Madhya Pradesh में चुनावी साल में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और कांग्रेस के PCC CHIEF कमलनाथ के बीच आरोप प्रत्यारोप और वार पलटवार का दौर जारी है और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया है। पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्वीट करते हुए यह आरोप लगाया कि विधानसभा चुनाव 2008 में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश के सभी किसानों से वादा किया था कि उनके पचास हजार रुपये तक का कर्ज माफ किया जाएगा। इस घोषणा को 15 साल बीत गए, लेकिन आज तक आपने किसानों का कर्जा माफ नहीं किया। उल्टा मेरी सरकार ने किसान कर्जा माफी की, उसे भी आपने बंद करवा दिया। वहीं मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने पूर्व मुख्यमंत्री के आरोपों पर स्पष्ट जवाब तो नहीं दिया, उल्टा उन्हीं से सवाल कर डाला कि कमलनाथ जी पहले ये बताएं कि आहार अनुदान योजना के रूप में जो मैं अत्यंत पिछड़ी जनजाति बहनों को एक हजार रुपये देता था, उसे क्यों छीना। गौरतलब है कि इसी साल के अंत में मध्य प्रदेश में चुनाव होने हैं। ऐसे में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री के बीच आरोपों का दौर जारी है और ये काफी लंबे समय से चलता आ रहा है।